IDTV Indradhanush.
नमस्कार, मैं हूँ नीरल प्रकाश और आप देख रहे हैं IDTV indradhanush. आज 23 जुलाई है और आज देश में राष्ट्रीय प्रसारण दिवस मनाया जा रहा है। हमारे जीवन में रेडियो के गहन प्रभाव का सम्मान करने के लिए राष्ट्रीय प्रसारण दिवस मनाया जाता है। यह महत्वपूर्ण दिन भारत के पहले रेडियो प्रसारण की शुरुआत का प्रतीक है, जिसे ऑल इंडिया रेडियो एआईआर के रूप में जाना जाता है। भारत में रेडियो प्रसारण सेवाओं को 1923 में ब्रिटिश शासन के दौरान बॉम्बे के रेडियो क्लब की एक पहल के रूप में पेश किया गया था। भारत का पहला रेडियो प्रसारण 1927 में इंडियन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी के तहत बॉम्बे स्टेशन से शुरू हुआ। 23 जुलाई 1927 को ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना Indian broadcasting company limited IBC नामक एक निजी कंपनी के रूप में की गई थी। बाद में यह तारीख 1936 में स्थापित राष्ट्रीय प्रसारण दिवस मनाने की आधार बन गई। 8 जून 1936 को आईबीसी को ऑल इंडिया रेडियो एआईआर में बदल दिया गया। 1956 में आकाशवाणी के लिए आधिकारिक तौर पर आकाशवाणी नामक अपनाया गया था, जो रविंद्रनाथ टैगोर के 1938 की कविता आकाशवाणी से प्रेरित था, जिसका अर्थ है आकाश से आवाज या घोषणा। भारतीय रेडियो ने स्वतंत्र भारत के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। स्वतंत्रता प्राप्त करने से पहले नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में आज़ाद हिंद रेडियो और कांग्रेस रेडियो दोनों ने ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के खिलाफ भारतीयों को प्रेरित करने और जुटाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इसके अलावा 1971 के युद्ध के दौरान आकाशवाणी ने दमनकारी पाकिस्तान बलों के खिलाफ बांग्लादेश के मुक्ति संग्राम का समर्थन करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। ये ऐतिहासिक योगदान राष्ट्र के भाग्य को आधार देने में रेडियो प्रसारण के अत्यधिक प्रभाव को उजागर करते हैं। नतीजतन राष्ट्रीय प्रसारण दिवस हमारे देश के लिए एक महत्वपूर्ण अवसर के रूप में अत्यधिक महत्व रखता है, जो प्रसारण की शक्ति और भारत के इतिहास को आकार देने में इसकी भूमिका का जश्न मनाता है। भारत में रेडियो प्रसारण 1923 और 1924 में बॉम्बे, कलकत्ता और मद्रास में रेडियो क्लबों की स्थापना के साथ निजी पहल के रूप में शुरू हुआ। हालाँकि आर्थिक तंगी के कारण इन स्टेशनों को बंद करना पड़ा। इसके बाद भारत सरकार और इंडियन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी लिमिटेड नामक एक निजी कंपनी के बीच एक समझौते के माध्यम से जुलाई 1927 में बॉम्बे में एक और महीने बाद कलकत्ता में प्रायोगिक आधार पर एक प्रसारण सेवा शुरू की गई थी। इंडियन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी को बंद करने पर सार्वजनिक आक्रोश के जवाब में सरकार ने 1 अप्रैल 1930 को प्रसारण का प्रभार लिया। इसका नाम बदलकर भारतीय राज्य प्रसारण सेवा आईएसबीएस कर दिया। प्रारंभ में प्रयोगात्मक, यह 1932 में स्थायी रूप से सरकारी नियंत्रण में हो गया। 1936 में दिल्ली में एक नया रेडियो स्टेशन स्थापित किया गया था।
उसी वर्ष 8 जून को भारतीय प्रसारण सेवा को एक नई हस्ताक्षर धुन के साथ ऑल इंडिया रेडियो के रूप में रीब्रांड किया गया था। दिल्ली स्टेशन अंततः राष्ट्र स्तर के प्रसारण के केंद्र में विकसित हुआ।
IDTV Indradhanush.